स्वागत है आपका टुडे Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। दिसंबर 2023 में भारत-मालदीव संबंधों में गिरावट का कारण क्या था? ए. आर्थिक अनुमोदन, बी. व्यापार विवाद, सी. पीएम मोदी की लक्षद्वीप यात्रा के बारे में अपमानजनक टिप्पणी, डी. सैन्य संघर्ष। आंसर सी. पीएम मोदी की लक्षद्वीप यात्रा के बारे में अपमानजनक टिप्पणी। एक्सप्लेनेशन। दिसंबर 2023 में मालदीव के तीन उपमंत्रियों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लक्षद्वीप की दो दिवसीय यात्रा, जिससे लक्षद्वीप को एक पर्यटक आकर्षण के केंद्र के रूप में प्रचारित करने के कारण अपमानजनक टिप्पणी की। इससे भारत-मालदीव संबंधों में खटास आ गई। भारत सरकार ने इस मुद्दे को मालदीव के सामने उठाया, जिसके बाद मालदीव सरकार ने तीन मंत्रियों को निलंबित कर दिया।
बंगाल की खाड़ी में कृष्णा गोदावरी बेसिन डीप सी प्रोजेक्ट किसके द्वारा संचालित किया जा रहा है? A Reliance refinery, B ONGC, C Indian Oil, D Bharatiya petroleum. Answer B ONGC. Explanation. ONGC ने बंगाल की खाड़ी में कृष्णा गोदावरी बेसिन में अपनी प्रमुख गहरे समुद्र परियोजना से तेल उत्पादन शुरू कर दिया है। पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने कहा कि प्रतिदिन पैंतालीस हजार बैरल ऑयल और प्रतिदिन 10 मिलियन मानक घन मीटर से अधिक गैस का उत्पादन होने की उम्मीद है। इस परियोजना से वर्तमान राष्ट्रीय तेल उत्पादन में सात प्रतिशत और राष्ट्रीय प्राकृतिक गैस उत्पादन में सात प्रतिशत की वृद्धि होने की उम्मीद है। अगला प्रश्न।
चंदुबी महोत्सव हाल ही में किस राज्य में मनाया गया? A Bihar, B Haryana, C Paschim Bengal, D Assam. Answer D Assam. Explanation. हाल ही में असम राज्य में चंदुबी झील के किनारे चंदुबी महोत्सव चंदुबी फेस्टिवल का आयोजन किया गया। यह महोत्सव प्रतिवर्ष नए साल के पहले दिन से चंदुबी झील के किनारे पाँच दिनों के लिए आयोजित किया जाता है। चंदुबी महोत्सव का मुख्य उद्देश्य असम के इस जैव विविधता हॉटस्पॉट में इको टूरिज्म को बढ़ावा देना है। अगला प्रश्न।
इस साल जुलाई में यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? A Bharat, B Nepal, C France, D Japan. Answer A Bharat. Explanation. Bharat UNESCO की विश्व धरोहर समिति की अध्यक्षता और मेजबानी करेगा। ये पहला मौका होगा जब भारत इस समिति की अध्यक्षता करेगा। यह यूनेस्को की एक समिति है। विश्व धरोहर समिति ने अपने 19वें सत्र में छियालीसवां सत्र भारत, नई दिल्ली में आयोजित करने का निर्णय लिया था, जो 21 जुलाई से 31 जुलाई 2024 तक आयोजित किया जाना है। अगला प्रश्न।
इंटरनेशनल पर्पल फेस्ट 2024 कहां आयोजित किया जा रहा है? A New York, B Delhi, C Goa, D Sydney. Answer C Goa. Explanation. विकलांग व्यक्तियों पीडब्ल्यूडी की समावेशिता और सशक्तिकरण को प्रोत्साहित करने के लिए इस साल पहली बार गोवा में पर्पल फेस्ट आठ से तेरह जनवरी तक आयोजित किया जा रहा है। महोत्सव का उद्देश्य संगीत, नृत्य और मनोरंजन में आकर्षक प्रदर्शन के माध्यम से विकलांग व्यक्तियों की प्रतिभा को प्रदर्शित करना है।